Uttar Pradesh के बांदा जिले में एक मां की करुणा भरी पुकार आजकल लोगों के दिल में एक सिहरन बढ़ा रही है। 65 वर्षीय विधवा बानो ने जिलाधिकारी कार्यालय पहुंच करके रो रो करके ये गुहार लगाई है। वहीं सोशल मीडिया पर वायरल होता उस मां की बातें लोगों को प्रभावित कर रही हैं। कई लोग ऐसे भी हैं जो उसके बच्चे के इलाज के लिए आर्थिक रूप से उसकी मदद करने को आगे आए हैं। वहीं बांदा जिलाधिकारी ने मुख्यमंत्री राहत कार्यालय से लगभग 6 लाख रुपए उसे दिलवाए हैं। पूरा मामला है कि मां के बच्चे को कैंसर है और पिछले कई महीनों से उसके पास इतने पैसे भी नहीं हो पा रहे हैं कि वो किसी अस्पताल में बच्चे को इलाज करा सके। अपने घर में रोज तिल तिल कर मरते हुए बच्चे को देखना उसकी मजबूरी है।
नाम है आपका?
बानो नाम है मेरा।
हम्म।
मैं कुशवाहा मोहल्ला अलीगंज में रहती हूँ, लोहिया पुल के पास।
क्या हुआ है?
कैंसर हुआ है उसे, मार्च के महीने से उसे कैंसर है। अब मैं इलाज नहीं करा, आपका 3 साल 3 महीना करवाया है, मेरे 6-7 लाख रुपया खर्चा हो गया, घर भी गया, खेत भी गया, कर्जा भी हो गया। अब मेरे नहीं है, लोन का घर है, लोन भी नहीं भर पा रहा है, परेशान है। हमारी मदद कीजिए, मेरे बच्चे को बचा लीजिए, बड़ी जूझ रहा है।
कौन सा कैंसर है और कब से है?
ब्लड वाला ब्लड कैंसर है, नाक से दांत से ब्लड जा रहा है, अब मुंह में छाले पड़े काले काले।
आप यहाँ कहीं गई हैं अस्पताल लेके या किसी
सरकारी अस्पताल गई हूँ मैं, जिला अस्पताल, 2 महीने से वहाँ ब्लड चढ़वा रही हूँ मैं, हर 8 दिन में ब्लड इसके चढ़ता।
हाँ। हम्म।
अब नहीं मेरे समाई पैसे लग नहीं है मेरे पास, मैं काहे में चढ़वाऊँ ब्लड, 2 पौंड ब्लड है उसके। कैसे
एक योजना चली थी प्रधानमंत्री स्वास्थ्य बीमा योजना, उसमें कार्ड वार्ड बना है इनका?
जो ये सिम कार्ड बना है अभी हमारा नहीं बना है, नहीं बना बाबूजी।
योजना के तहत कार्ड नहीं है स्वास्थ्य बीमा वाला। और कहाँ कहाँ गई हैं, किसके यहाँ?
हम PGI गए हैं, कानपुर में पहले शुरुआत में दिखाया समाधि पुलिया के पास मन्नत हॉस्पिटल, अभी वहाँ से उन्होंने भेज दिया जेके में, जेके में फिर इलाज करें, हम यहाँ ब्लड वालों को नहीं लेते हैं, तो उन्होंने भेज दिया वहाँ PGI में।
हम्म। हम्म।
PGI में हमें खेत 1 बीघा था वो भी बेच डाला, घर भी बिक गया वहाँ का। अब यहाँ लड़के के यहाँ में रहते हैं, किराए लोन का घर है इसका। हम मुसीबत में है, हमारी मुसीबत हल्की जाए।
क्या नाम है भैया का जिनको?
चांद बाबू।
चांद बाबू।
अब हमारे पास 1 रुपया नहीं है कि हम लोग लखनऊ जाएं तो वो खाएंगे क्या, खर्चा क्या करेंगे, डॉक्टर हमसे क्या मंगाए, क्या दवा, कौन सी दवा मंगाए, हम कहाँ से देंगे।
यहाँ किसी बड़े अधिकारी के पास गई थी बांदा में?
हम गए हैं, यहाँ गए विधायक प्रकाश द्विवेदी के यहाँ गए हैं, उनको हमें मिलते नहीं है, जो उनके अधिकारी होते हैं वो हमें वापस भेज देते हैं, शाम को आना, रात को आते हैं।
हम्म। और कहाँ गई थी यहाँ अधिकारी के पास?
अब कल हमने फोन कर दिया तब अब तुम अब 15 दिन में मिले कागज, 10 दिन में मिले, 15 दिन में। अब
किसने कहा था?
वहाँ में नाम नहीं पता है, जो बाहर बाबा कमरों में बैठे डीएम साहब के पास गए थे, उन्होंने पूछा है क्या तकलीफ है, मैंने अपनी तकलीफ पूरी बताई है, उन्होंने सुनी है, बोले ये कागज अब तक क्यों नहीं गया है, जो साहब बैठे थे और दूसरे, ये कागज अभी यही एस्टिमेट कागज यही अभी तो यही है, कहाँ किया तुमने, भेजो इसे जल्दी, उन्होंने कहा है।
नहीं, यहाँ कहाँ गई थी? डीएम साहब के पास? हम्म। डीएम साहब ने।
हाँ, तो उन्होंने तुरंत फोन किया है, फोन किया किसी कोई कागज ला के,
स्वास्थ्य विभाग वालों को फ़ोन किया था?
हमको नहीं पता, हमें नहीं किया है, हमें नहीं पता है फोन उनको लिए कहाँ किया कहाँ नहीं किया, कह रहे हम फोन कर देंगे, आप बैठी क्यों, आप जाओ।
यहाँ से क्यों नहीं भेजा गया आपको?
अब मैं क्या बताऊँ बाबू जी, मुझे नहीं पता है, नहीं भेज रहे कागज, 3 महीने से दौड़ रहे हूँ विधायक के यहाँ, कुछ नहीं हो रहा है, उसके आज आखिरी दिन चल रहा है, पता नहीं रात को कुछ हो जाए या अभी हो जाए कुछ, बड़ी मुसीबत भी हो, बचा लीजिए।